तो दोस्तों यहाँ पे एवाइव ने कर दिखाया, इतना जल्दी कर देगा इसकी उम्मीद नहीं थी, करेगा इसकी उम्मीद थी, बट इतना जल्दी कर देगा यह मैं नहीं सोचा था। तो एवाइव ने यहाँ पे दोस्तों फाइनली अपना claiming का प्रोसेस जो है लाइव कर दिया। साथ में केवाईसी फेज टू किस तरीके से होगी, क्योंकि अगर आप केवाईसी फेज टू नहीं किए रहेंगे तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, यानी कि आपका claim टोकन होगा ही नहीं, माइनिंग करने का कोई मतलब नहीं निकलेगा, ठीक है। और केवाईसी फेज वन भी नहीं रहेगी तो भी कोई मतलब नहीं निकलेगा। अब आगे जब आप वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा केवाईसी फेज टू करते वक्त आपको एक तो OKX की वैलेट आईडी, मतलब OKX की यू आईडी डालना है, यूआईडी, और साथ में दोस्तों जो है यहाँ पे आप इसका जो है एक वैलेट भी होता है ना, उसमें OKX का वैलेट भी है, तो उसका एड्रेस, तो उसमें से कौन सा डालें, साथ में किस तरीके से जो यहाँ पे contact add contact address add करें, क्या क्या सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो में भी थोड़ी सी लंबी हो जाए, अभी जो है मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, तुरंत इसको अपलोड करूंगा ताकि आप लोगों को जो है लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मिल जाए। सारा डाउट क्लियर होने वाला है, मैं करके भी दिखाने वाला हूँ। So hello and welcome guys, crypto wala dost YouTube channel आपका स्वागत करता है। दोस्तों एक लाइक एक कमेंट कर दीजिए, मजा आ जाने वाला है। टेलीग्राम ग्रुप से अगर आप लोग जुड़े होंगे तो वहां पे कंटेंट कंटेक्ट एड्रेस का इंफॉर्मेशन आप सबको मिल गया होगा, तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूंगा, जाके वहां से जुड़ जाइएगा, क्योंकि आजकल तो भाई अच्छा अच्छा अपडेट आ रहा है, तो दो दो वीडियो बनानी पड़ जा रही है, तीन तीन वीडियो बनानी पड़ जा रही है, क्या ही करें अब। चलिए ठीक है, अब देखिए आप जैसे ही अपना ऐप खोलेंगे तो कुछ इस प्रकार से जो है आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो है ट्विटर पे इनका पोस्ट आया था कि केवाईसी फेज टू जो है लाइव हो चुका है, एवाइव की लिस्टिंग भी हो चुकी है, OKX पे चौदह तारीख को ही लिस्टिंग हो चुकी है, आज पंद्रह दिसंबर है तो चौदह का है ही लिस्टिंग हो चुका है। और इसके बाद दोस्तों जो है उन्नीस तारीख से यहाँ पे स्पॉट में ट्रेडिंग होगी, यानी कि स्पॉट वर्जन में ट्रेडिंग होगी। साथ में विड्रॉल कब मिलेगा, तो हमारा विड्रॉल जो है इक्कीस दिसंबर से मिलेगा, इक्कीस दिसंबर से, ठीक है। तो अभी हमारे पास कितना समय है, लगभग तीन से चार दिन, तो आपको परेशान नहीं होना है, धीरे धीरे काम करना है, पेशेंस से करना है, ताकि कोई मिस्टेक ना हो, नहीं तो माइनिंग आपका चला जाएगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आगे एक अपडेट आया है जिसमें पता चल रहा है कि जो लोग गलती किए रहेंगे उनका जो है कॉइन लेट मिलेगा, यानी कि पूरा नहीं मिलेगा। यहाँ पे देखिए स्कोर वाइज मिलेगा, तो इसको भी हम लोग को देखना है क्योंकि पूरा claiming डिटेल जो है आ गया इसमें, ठीक है। तो अभी मोबाइल किधर गया है? अब दोस्तों यहाँ पे देख रहे होंगे, जैसे ही आप लोग अपना माइनिंग ऐप ओपन करेंगे तो यहाँ पे एक पोस्टर चल रहा होगा, पहले एवाइव के वाई सी वन देगा, फिर टू देगा एंड लिस्टिंग देगा ना। तो इसके बाद देखिए आप लोग केवाईसी वन किए हैं कि नहीं, जो लोग नहीं किए हैं भैया जल्दी से जाकर करो। करना क्या है, OKX पे, OKX exchange पे पहले अपना जो है केवाईसी वेरिफिकेशन कर लो, उसी के माध्यम से हो जाएगा। यानी कि OKX पे आपका अकाउंट बन गया तो ये लोग वेरीफाइड कर देंगे, बस उसका यूआईडी डाल देंगे, तो सिंपल है। तो उसका आपका करना जरूरी है, उसमें आप अपना आधार कार्ड का फोटो डाल दीजिए back front and facial recognition कर लीजिए, क्योंकि new update में आधार कार्ड का ऑप्शन भी आ गया है, पूरा अच्छे से लिखा हुआ है, तो यानी कि ये अच्छी फैसिलिटी है, इसको आप लोग कर लीजिएगा। करने के बाद केवाईसी वन में भी आप लोग यूआईडी डाल दीजिएगा। केवाईसी वन नहीं किए रहेंगे तो आपका नहीं एलिजिबल होगा। तो अब टू के लिए देखिए यहाँ पे फेज टू चल रहा है, तो इस पे हमको क्लिक कर लेना है।
पहले मैं केवाईसी के बारे में बता देता हूँ, फिर claiming प्रोसेस क्या है उसके बारे में मैं बताऊंगा। तो अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि KYC phase Avive will be listed on OKX, trading start 19 December, only who pass KYC phase 1 and 2 are eligible for the Avive token claim. दोनों रहेगा, केवाईसी तभी होएगा। तो यहाँ पे देखिए शेयर टू अप्लाई लिखा हुआ है, तो इस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए दो चीज ध्यान से देखना है हमें, यहाँ पे एक डायरेक्ट मैसेज है, एक पोस्ट है। तो हमें डायरेक्ट मैसेज पे नहीं क्लिक करना है, बल्कि पोस्ट पे क्लिक कर लेना है। तो हम लोग पोस्ट पे क्लिक करते हैं, कुछ इस प्रकार से लिखा हुआ आएगा, तो इसको हम लोग को जो है पोस्ट कर देना है। पोस्ट करते ही यहाँ पे हमारे सामने जो है अप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हमें अप्लाई कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे मेरा कोई भी नहीं दिखा लिखा हुआ है, यहाँ पे यूआईडी लिखा है और यहाँ पे वॉलेट एड्रेस। तो अभी हमने जो है ऊपर कोई वॉलेट एड्रेस नहीं डाला हुआ है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं input your Arbitrum one wallet address. अब देखिए आर्बिट्रम का वॉलेट एड्रेस डालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ओकेएक्स में जाना पड़ेगा। ओकेएक्स में चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप ओकेएक्स वॉलेट में अपना अकाउंट बना लेंगे, ओकेएक्स वॉलेट का उसका पासफ्रेज आप लोग रखिएगा कुछ इस प्रकार से। इसको ऊपर स्लाइड करेंगे तो आपके सामने जो है यहाँ पे देखिए ऊपर स्लाइड करने के बाद और इसका वॉलेट का जो कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है ना, इसको मैं दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन अपने जो है टेलीग्राम ग्रुप में पोस्टेड है। फिर इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है कस्टम क्रिप्टो, तो आपको कस्टम क्रिप्टो पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे बिटकॉइन दिया रहेगा, तो आपको जो है आर्बिट्रम क्लिक कर लेना है। ऊपर आर्बिट्रम क्लिक करके यहाँ पे आपको आर्बिट्रम लिख लेना है, आर्बिट्रम वन लिखते ही फिर जो कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस मैं अपने जो है टेलीग्राम ग्रुप में दिया हूं उसको आपको कॉपी करना है। चलिए दिखाता हूं। यहाँ पे देखिए मेरे crypto wala dost में है, तो इसको आप लोग कॉपी कर लीजिए। कॉपी करके इसको जो है आपको डाल देना है। जैसे ही आप लोग कॉपी कर लेंगे, अपना पेस्ट कर देंगे, ऑटोमेटिक ये वाइब ले लेगा और डेसिमल 18 ले लेगा, तो यानी कि आपका ऐड हो चुका है। नीचे आप लोग स्क्रॉल करेंगे तो आपका avive token यहाँ पे देखिए देखने को मिल रहा है आर्बिट्रम वन पे, तो इसका भी आप डाल सकते हैं, ठीक है, इसका भी डाल सकते हैं। लेकिन मैं कहूंगा कि आप लोग क्रिप्टो एक्सचेंज पर लेना प्रेफर करिएगा, क्योंकि यहाँ से विड्रॉल करने के लिए आपको गैस फीस देना पड़ेगा, ठीक है। इसका आपको कॉपी करके डाल देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप अपना वॉलेट आईडी डाल देंगे और यूएक्स आईडी आपका जो है यूआईडी वो लिया रहेगा, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से दिखाएगा। डालने के बाद claim अप्लाई पे क्लिक करेंगे, फिर इसके बाद यहाँ पे देगा कि शेयर टू ट्विटर, यानी कि एक बार और आपको ट्विटर पे इसको करना है, तो फिर पोस्ट पे क्लिक करके मतलब दो बार यहाँ पे आपको जो है पोस्ट कर देना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पे हमारा पोस्ट हो चुका है, कुछ एक दो मिनट में यहाँ पे जो है आपका दिखा देगा और केवाईसी जो है ऑटोमेटिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपका केवाईसी फेज वन कंप्लीट है तो इस प्रकार से होगा, थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है। यहाँ पे लिखा है कि your KYC two application has been received due to high number of applicant, मतलब कुल मिला के समय लगेगा। और यहाँ पे ट्रेडिंग जो है यहाँ पे लिखा हुआ है कि Avive token airdrop to your wallet address R O O K X U I D before the exchange trading begin, उन्नीस दिसंबर से पहले जो है लगभग claiming का हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से मेरा यहाँ पे सबमिटेड हो चुका है।
अब यहाँ पे मैं अपना claiming कर रहा हूँ। जो भी लोग अभी नहीं ज्वाइन किए हैं, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अब आप उसको जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। और दूसरी बात जो मैं बता रहा था claiming प्रोसेस का, तो चलिए उसको भी मैं बता देता हूँ कि क्या क्या दिक्कत यहाँ पे होने वाली है। जैसा कि मैं इस स्लाइड में आप लोगों को दिखा चुका हूं यहाँ पे कि इतना इतना प्रोसेस है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि खुद एवाइव ने लिखा हुआ है कि क्या क्या प्रोसेस रहेगा डिस्ट्रीब्यूशन का, यानी कि किन किन लोगों को मिलेगा। तो यहाँ पे kyc 1 2 आप लोगों को नेसेसरी करना। इसके बाद जो यहाँ पे आप लोगों को एयर ड्रॉप या मुझे सबको मिलेगा उसके स्कोर पे, स्कोर के बेसिस पे, यानी कि केवाईसी का स्कोर क्या रहेगा। कहने का मतलब कि आपने इसमें कितना टाइम दिया हुआ है, किस प्रकार से आपका सिस्टम है, टास्क आपने किया है कि नहीं, तो यही सब देखने को मिलेगा, टेस्टनेट वगैरह। तो इस इन्हीं सबको मिला के आपका एक स्कोर डिटरमाइन किया जाएगा, उस स्कोर के अनुसार आपका जो है लॉकिंग भी होगा। तो यानी कि जिसका स्कोर 90 से ज्यादा रहेगा उसको जो है 30% टोकन मिलेगा फर्स्ट हाफ में, यानी कि पहले ही बार 30% टोकन मिलेगा। एंड सत्तर, सत्तर परसेंट जो टोकन रहेगा वो मंथली बेसिस पे 18 मंथ तक रिलीज होता रहेगा। कुछ इस प्रकार से है। वहीं नीचे आप लोग देखिए इस प्रकार से है। और समझ लेते हैं कि सबसे जिसका लाख ही नहीं होगा, अगर 60 से नीचे है तो आपका अभी claiming राइट सस्पेंड रहेगा, आपका नहीं मिलेगा, लॉक रहेगा। फिर इसके बाद क्या होगा, ये सेकेंड राउंड में आपको देखने को मिलेगा जो 7 दिन बाद होगा, केवाईसी जो है उस प्रकार से की जाएगी, यानी कि 60 दिन के बाद आप लोगों को मिलेगा, यानी कि जिसका स्कोर कम रहेगा। तो अभी स्कोर क्या रहेगा आपका, क्या स्कोर है ये आप लोगों को नहीं पता होगा और अभी ये रिवील भी नहीं है, टीम को पता है, उसी प्रकार से ये देगा। कुछ इस प्रकार से इसका सिस्टम है, यही सब है। तो कुछ इस प्रकार से रहा। टेलीग्राम ग्रुप में इसका कॉन्टेक्ट एड्रेस है, जाकर के देख लीजिए। 19 दिसंबर से पहले आप लोग जो अपना kyc 1 2 करके ऐड कर लीजिए। अपना एक्सचेंज का ही डालेंगे तो बढ़िया रहेगा, क्योंकि उस पर जो है फीस वगैरह का इशू नहीं आएगा, आगे देखने को मिलेगा, क्योंकि arbitrum में जो है ट्रांजेक्शन फीस हो सकता है कि जब बेचने जाए तो लगे। और देखते हैं कि प्राइस क्या रहेगी। अगर आप लोग कमेंट करेंगे कि भैया प्राइस क्या रहेगी इसकी, उस पर वीडियो बनाइए, तो कल वो भी वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना दूंगा। भाई देखो इतना हम लोग मेहनत करते हैं, दिन में 2-3 वीडियो देते हैं, इतना रिसर्च करके सब काम छोड़ के, तो वैसे तो हम लोग की प्रायोरिटी भी है, बट आप लोग जो है थोड़ा सा लाइक कमेंट सपोर्ट कर देंगे तो मजा आ जाता है। इतना ही तो चाहिए यार। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए। चलिए मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। Take care, bye.